गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और गर्मियों में सबसे ज़रूरी होता है कि अपने शरीर को ठंडक दी जाए। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे ऐसी पौधे की पत्तियाँ जिनका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर को ठंडक दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो ये आपको आपके शरीर से कई सारी बीमारियों से छुटकारा दिलाने में भी मदद करती हैं। इसके अलावा अगर बहुत लंबे समय से अगर आप जो है अपने पेट की गर्मी या फिर अपने हाथ पैरों की जलन, तलवों की जलन या हाथ पैरों से आग निकलने की जो समस्या होती है इससे परेशान हैं तो इससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु आपका आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हम बात करेंगे पुदीने की पत्तियों के बारे में। पुदीने का नाम सुन करके आपको लगेगा कि ये तो बहुत आम बात है, सभी के घर में होता है और सभी इस्तेमाल भी करते हैं, इसमें क्या नई बात है, आप क्या बताएंगे। आज की इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आज हम आपको पुदीने के कुछ ऐसे फ़ायदे बताएंगे जिसके बारे में अक्सर लोगों को पता नहीं होता है। पुदीना हर घर में इस्तेमाल किया जाता है और ज़्यादातर सभी लोग इसको जानते हैं कि ये कैसा होता है दिखने में। अगर आपने इसका नाम पहली बार सुना है तो यहाँ स्क्रीन पर आप इसकी इमेज को देख करके इसकी पहचान कर सकते हैं, जिससे आपको ये पता चल सके कि पुदीना देखने में कैसा होता है। इसको इंग्लिश में मिंट बोला जाता है। इसके अलावा इसकी और भी कई सारी भाषाओं में अलग-अलग नाम हैं जिसकी लिस्ट आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो पुदीने को सिर्फ और सिर्फ स्वाद के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी कि सिर्फ इसकी चटनी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये उससे कहीं अधिक है। आयुर्वेद के अनुसार अगर पुदीने का सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए, इसकी पत्तियों का इस्तेमाल किया जाए, तो ये आपके शरीर को कई सारी बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिन्हें माइग्रेन की दिक्कत रहती है। अगर आपको माइग्रेन की समस्या है, सर में दर्द या सर में भारीपन की दिक्कत रहती है, तो ऐसे में आपको पुदीने की पत्तियों के काढ़े का या इसकी चाय का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये आपको काफ़ी लाभ देता है। इसके अलावा अगर आपको माइग्रेन की दिक्कत तो है लेकिन आप काढ़ा लेना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे में इसकी पत्तियों को पीसकर इसका पेस्ट बनाकर अगर आप माथे पर लगाते हैं तो इससे भी माइग्रेन में आपको काफ़ी लाभ मिलता है। कारण है इसकी एक तीखी सी जो गंध होती है ये आपके मन को शांति देती है, जिससे आपका माइग्रेन धीरे-धीरे करके शांत हो जाता है। अगर आपके मुंह से बदबू आती है, दांत पीले हो गए हैं या दांत में दर्द की दिक्कत है, तो ऐसे में भी पुदीने की पत्तियों को चबाना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसकी पत्तियों को चबाने से दांतों के ऊपर जो पीले रंग की परत होती है वो धीरे-धीरे करके कम होने लगती है और दांत में कीड़ा लगने का जो खतरा है वो भी काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि ये मुंह की सफाई करता रहता है। इसके अलावा अगर मुंह से जो बदबू आपको आती है उसको भी जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे पुदीने की पत्तियों का, तो इनके अंदर जो फ्रेशनेस होती है, जो नेचुरल ऑयल होता है, उसकी वजह से मुंह की बदबू भी चली जाती है। तो जिन लोगों को भी मुंह की बदबू, दांत के दर्द या दांतों के पीलेपन की समस्या है, ऐसे में उन्हें 2-3 पत्तियां या तो इसकी चबाकर खा लें या फिर इसकी दो तीन पत्तियों का पेस्ट बनाकर दांतों पर रगड़ने से भी आपको काफ़ी लाभ मिलता है। जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, रूखेपन से परेशान हैं बालों के, या फिर अगर आपके सर में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ है, खुजली बहुत रहती है, या फिर गर्मी का मौसम आते ही सर के अंदर छोटे-छोटे से लाल रंग के छोटे-छोटे दाने बनने शुरू हो जाते हैं, जिनमें अक्सर बहुत ज़्यादा खुजली भी होती है और ये समस्या कई सारे लोगों को देखने के लिए मिलती है। तो ऐसे में पुदीने की पत्तियों को पीस कर इसका पेस्ट अगर आप सर में लगाते हैं तो इससे डैंड्रफ की समस्या, दानों की समस्या और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो इस समस्या में भी आपको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आप कान के दर्द से परेशान हैं या कान में किसी फुंसी के निकलने की वजह से आपको दर्द है या फिर कोई भी कारण की वजह से कान में सूजन या दर्द की दिक्कत है, तो ऐसे में पुदीने की पत्तियों का रस निकालें, एक से दो बूंद, उसे हल्का सा गुनगुना करें और किसी ड्रॉपर की मदद से अपने कान में अगर आप डालते हैं तो इससे आपको बेहद लाभ मिलता है, कान का दर्द शांत हो जाता है। इसके अलावा उसके बाद में यानी कि इस रस को डालने के लगभग दो तीन घंटे के बाद किसी कॉटन को लेकर के अपने कान की अच्छे से सफाई करें, इससे कान में जमा जितनी गंदगी है वो भी बाहर निकल जाती है। जिन लोगों को सांस फूलने की दिक्कत रहती है, सांस की नली में सूजन या बरम की वजह से आपको सांस लेने में तकलीफ की समस्या होती है, ऐसे लोगों को भी पुदीने का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके पत्तों का काढ़ा बना करके अगर आप 10 एम एल की मात्रा में लेते हैं और गुनगुना गुनगुना लेते हैं तो इससे सांस की नली की जो सूजन है वो कम होती है। इसके अलावा अगर आपके फेफड़ों में किसी तरह का कफ जमा है तो वो भी निकलता है, फेफड़े साफ होते हैं और आपके गले का किसी तरह का अगर इन्फेक्शन है तो वो भी बहुत जल्दी दूर हो जाता है। जिन लोगों को पेट में गर्मी रहती है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है या खाना नहीं पचता या खाना खाने के बाद खट्टी डकारें आती हैं या ऐसे लोग जिन्हें भूख नहीं लगती है, उन सभी के लिए पुदीना किसी वरदान से कम नहीं है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये अपच से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करने में आपको काफ़ी मदद करता है। सबसे पहले बात करेंगे उनके लिए जिन्हें खाना नहीं पचता है। अगर आपको खाना नहीं पचता है तो अपने खाने के समय, यानी कि अगर आप ब्रेकफास्ट करते हैं, लंच करते हैं या डिनर करते हैं, तीनों समय में पुदीने की चटनी बना करके अगर अपने खाने में शामिल करते हैं तो इससे आपकी अपच की समस्या दूर हो जाती है। अब बात करेंगे ऐसे लोगों के बारे में जिन्हें भूख ही नहीं लगती है। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो आप एक आधा नींबू काट लीजिए और उसके ऊपर आपने पुदीने के पत्तों की चटनी बनाकर लगाना है। थोड़ा सा सेंधा नमक डालें और इसे आप धीरे-धीरे करके चाटें अच्छे से, यानी कि मुंह के सलाइवा के साथ आप पेट में लेके जाएं। मात्र और मात्र आधे घंटे के अंदर आपको बहुत अच्छी भूख लगती है। जिन लोगों को भी हार्मोन्स डिसबैलेंस होने की वजह से मूड स्विंग होते रहते हैं या वो महिलाएं जिनको हार्मोन्स डिसबैलेंस होने की वजह से फेस पर अनवांटेड हेयर की दिक्कत रहती है या चेहरे की रंगत चली जाती है या फिर बहुत ज़्यादा मोटापा आ जाता है, ओबेसिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ऐसे लोगों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है पुदीना। अगर आप इसकी चाय बना करके लेते हैं, इसकी चाय बनाने के लिए सिंपली आपने एक कप पानी लेना है, लगभग 200 हंड्रेड एम एल आपने पानी लेना है और लगभग 8 से 10 पत्तियां इसकी लेनी है पुदीने की, जिन्हें हल्का सा छेद कर इस पानी में डालें, अच्छे से पका लें। जब ये पकते पकते लगभग 30 से या 40 एम एल रह जाए तो आप इसे छान करके चाय की तरह सिप सिप करके लेते हैं, तो इससे आपका खून भी साफ होता है, आपके अगर शरीर में किसी तरह की सूजन है तो वो भी कम होती है। इसके अलावा जिन लोगों को भी हार्मोन्स डिसबैलेंस होने की समस्या रहती है उनको भी काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आप बहुत लंबे समय से आंखों की कमज़ोर रोशनी से परेशान हैं तो ऐसे लोगों के लिए भी पुदीना बेहद फ़ायदेमंद है। आंखों में दर्द होता है, आंखों की जलन की समस्या है, तो ऐसे में पुदीने की ताज़ी पत्तियों को पीस करके इसका पेस्ट बना लें और आंखों के ऊपर अगर इस पेस्ट को लगा करके रखते हैं आप लगभग आधे घंटे के लिए, तो इससे आंखों में होने वाला दर्द, सूजन और इन्फेक्शन में आपको काफ़ी राहत मिलती है। अक्सर ऐसे लोग बहुत परेशान रहते हैं जिन्हें सफ़र के दौरान उल्टी आती है या सफ़र से कहीं से आते हैं तो उल्टी या उबकाई जैसा फील होता है, या वो लोग जिन्हें सुबह उठते के साथ ही चक्कर या उल्टी की समस्या होती है, तो ऐसे लोगों के लिए भी पुदीना बेहद फ़ायदेमंद है। आप चाहें तो इसकी 2-3 पत्तियां चबाकर खा लें या फिर आप चाहें तो नींबू के साथ थोड़ा सेंधा नमक लगा करके और साथ में पुदीना का जो पेस्ट है उसको बना करके इसके ऊपर यानी कि नींबू के ऊपर लगा करके इसको चाटते हैं, तो इससे इन सारी समस्याओं में आपको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर बहुत लंबे समय से स्किन पर कहीं दाग धब्बे या फिर किसी भी तरह का पिगमेंटेशन का प्रॉब्लम है या पुराना कोई दाग है तो उसको ठीक करने के लिए भी पुदीने की पत्तियों को पीस कर इसका पेस्ट अगर आप लगाते हैं तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। जिन लोगों को भी अक्सर खून की खराबी की वजह से स्किन में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इन्फेक्शंस होते ही रहते हैं या दाने निकलते रहते हैं, ऐसे लोगों को इसके पाउडर का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप इसकी पत्तियों को सुखा करके छांव में इसका पाउडर बना लें और इस पाउडर को एक चौथाई चम्मच रोज़ाना ताज़े पानी के साथ लें लगातार एक हफ्ते तक, तो इससे खून की बहुत अच्छे से सफाई होती है, लीवर की सफाई होती है, किडनी की सफाई होती है, आंतें साफ होती हैं, पुरानी कब्जियत दूर होती है। ऐसे तो पुदीना सभी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर आप इसका ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो इससे फिर आपको उल्टी या उबकाई जैसा भी फील हो सकता है। तो इसे या तो आप जो है इसे चटनी के तौर पर ले रहे हैं तो हल्का सेंधा नमक डाल करके लें और अपनी इच्छा के अनुसार लें, बहुत अधिक नहीं लेना है किसी भी चीज़ को। अगर आप इसकी चाय लेते हैं तो मात्र 30 या 40 एम एल की मात्रा में, यानी कि इसका काढ़ा या चाय जो भी आप कहें वो ले सकते हैं। पत्तियां डायरेक्ट चबाकर खाते हैं तो 5 से 6 पत्तियां चबाकर खा सकते हैं, पर ध्यान रखना है बहुत लंबे समय तक और रोज़ाना चबाकर नहीं खाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें।
जो गर्भवती महिलाएं हैं, छोटे बच्चे हैं, या फिर अगर आपको किडनी से रिलेटेड, लीवर से रिलेटेड या आंतों से रिलेटेड कोई भी किसी तरह की समस्या है और जिसके लिए आप दवाइयाँ ले रहे हैं, तो ऐसे में अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इसका सेवन करें। कोई भी औषधि तभी फ़ायदेमंद होती है जब हमारे शरीर के स्वरूप के हिसाब से होती है। अगर आपके शरीर में वो किसी तरह की कोई दिक्कत या कोई परेशानी करती है तो ऐसे में आप उसका प्रयोग तुरंत बंद कर दें। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिएगा और सभी के साथ इसे शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। नमस्कार।